क्या आप अपने पीएफ पासबुक में मन मर्जी से अपने पैसे जमा कर सकते हैं? मतलब किसी महीने में आपके ज़्यादा पैसे बच गए, दस हज़ार रुपये आपने जमा कर दिए। किसी महीने में आपको लगता है कि यार अभी हमें घर पे ज़रूरत है तो आपने कम पैसे जमा कर दिए। क्या आप ऐसा कर सकते हैं? आज के वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली यही चीज़ डेमोन्स्ट्रेट करने वाला हूँ एक ऐसे अकाउंट के अंदर जहाँ पे इसी तरह की सिचुएशन है। पहले मेरा परिचय जान लीजिए, मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूँ। ये पीएफ का बेस्ट चैनल है, आप जो भी देखने जा रहे हैं ये मेरे प्रैक्टिकल काम के अनुभव पे आधारित है। आप इसे भरोसा कर सकते हैं, आप ट्राई कीजिए और अगर आपको सही लगे तो आप भरोसा कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, सबसे पहले थ्योरी समझ लेते हैं। थ्योरी क्या होती है? थ्योरी ये होती है कि पीएफ का कानून ऐसा कहता है कि भाई हर व्यक्ति को जो है एक पेंशन वाली बात या एक पीएफ वाली बात होनी चाहिए। मतलब हर व्यक्ति का जो भविष्य है वो सिक्योर होना चाहिए, उसके लिए वो अपने पैसे जोड़ता है। पैसे जोड़ने के शर्त में ऐसा नहीं है कि आप ही पैसे जोड़ते हो, आपकी कंपनी भी पैसे जोड़ती है। कहा जाता है कि जो भी आपकी सैलरी बेसिक वेजेस है उसका 12% आप दो और आपकी कंपनी भी 12% देगी, ठीक है। हम यहाँ बात कर रहे हैं कि भाई हम 12% जो दे रहे हैं, मान लो हमारी सैलरी दस हज़ार रुपये है तो हम यहाँ बारह सौ रुपये जमा कर रहे हैं। क्या हम ये बारह सौ रुपये को ऐसा नहीं कर सकते कि यहाँ हम दो हज़ार रुपये जमा कर दें? हाँ, आप ऐसा कर सकते हो। Voluntary provident fund कंट्रीब्यूशन कहते हैं, ठीक है। मतलब आप वॉलेंटरली अपना ज़्यादा सैलरी में से पीएफ डिपॉजिट करवा रहे हो, ठीक है। तो ऐसे में क्या आपने दो हज़ार रुपये दिया तो आपकी कंपनी को भी दो हज़ार रुपये देना अनिवार्य है? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आपकी तनख्वाह दस हज़ार है तो आपकी कंपनी बारह परसेंट पे ही बारह सौ रुपये ही जमा करने के लिए बाध्य है। बाध्य मतलब वो चाहे तो आपके लिए दो हज़ार जमा कर दे, चार हज़ार जमा कर दे। वो कैसे होगा? वो आपकी वेजेस, बेसिक वेजेस बढ़ा दे। बेसिक वेजेस जब बढ़ाएंगे तो बारह परसेंट बढ़ जाएगा और बारह परसेंट बढ़ जाएगा तो अमाउंट बढ़ जाएगा। लेकिन कानून के अंदर में मिनिमम जो उसको पैसा जमा करना है वो जो भी वेजेस होगी उसका बारह परसेंट तो जमा करना ही करना होगा। तो मैं आपको कैसे साबित करूं कि आप ज़्यादा पैसा जमा कर सकते हो, इसके लिए मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखा रहा हूं। देखो, ये छोटा मोटा अकाउंट नहीं है, बहुत बड़ा अकाउंट है और बहुत ही नामी ग्रामी कंपनी का इसमें मतलब ये एम्प्लॉय है, बहुत बड़ी कंपनी है। तो ऐसा नहीं है कि ये कंपनी गलत कर रही है, ये हो सकता है और बहुत सारी कंपनियां करती हैं। बस ये होता है कि जब मौका मिल जाए वीडियो बनाने का तो वीडियो बना के आपको दिखा देते हैं ताकि सही जानकारी आप तक पहुंचे। जो मैं यहाँ बता रहा हूँ ये आपको जानकारी किसी और चैनल पे प्रैक्टिकल नहीं दिखा सकता कोई। क्यों नहीं दिखा सकता भाई? किसी के पास एक अकाउंट होगा, दो अकाउंट होगा, हम तो यहाँ पे दिन रात अकाउंट ही देखते रहते हैं ना।
अलग अलग सिचुएशंस आती रहती हैं। तो ये एक प्रैक्टिकल चैनल है, आपसे रिक्वेस्ट करूँगा सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ये जानकारी, प्रैक्टिकल जानकारी ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। मुश्किल से एक परसेंट लोग सब्सक्राइब करते हैं, ठीक है ना। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके सब्सक्राइब करने से आपका कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन किसी का फ़ायदा हो सकता है और उस किसी में मैं भी शामिल हूँ, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि मेरा फ़ायदा नहीं होगा, मेरा भी होगा, लेकिन थोड़ा होगा, आप लोगों का ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं आपको पासबुक पे ले चलता हूँ, है ना। पासबुक पे आ गए, यहाँ देखिए, यहाँ मैं आपको कहानी दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ क्या हो रहा है, आपको हमेशा ये समझना है कि आपकी जो 12% कैलकुलेट होगा वो इस पीएफ वेजेस पे होगा, ठीक है ना। eps वेजेस अधिकतम 15,000 ही हो सकते हैं। जैसे यहाँ इकसठ हज़ार है, आप यहाँ सिंपल सा फॉर्मूला समझो, इकसठ हज़ार पे 12% कितना बनता है, इकसठ हज़ार छः सौ पे बारह परसेंट, ये आपका बनता है सात हज़ार तीन सौ बानवे रुपये। सात हज़ार तीन सौ बानवे रुपये अगर बनता है तो कंपनी ने यहाँ कितना जमा किया, कंपनी ने यहाँ पे जमा किया, ये जो अमाउंट कंपनी जमा कर रही है ये इतना ही जमा कर रही है, ठीक है। कंपनी क्या कर रही है, कंपनी इतना ही अमाउंट जमा कर रही है। एक्चुअली कंपनी कर रही है सेवन थ्री डबल नाइन। तो ये मेंबर क्या करते हैं, ये मेंबर अपने पीएफ में कंट्रीब्यूशन अपना बढ़ा लेते हैं। कैसे बढ़ा लेते हैं, अगर हम 12% देखें तब तो इतना अमाउंट जमा करना चाहिए सात हज़ार तीन सौ बानवे, लेकिन मेंबर क्या कर रहा है, मेंबर डबल जमा करवा रहा है। सात हज़ार तीन सौ बानवे की जगह डबल जमा कर रहा है। कि, कैसे हमें दिखेगा, सिंपल सा है। यहाँ पे, यहाँ पे हम करते हैं सेवन थ्री डबल नाइन इंटू में टू, ठीक है ना। आप देख रहे हो यहाँ पे दो गुना जमा हो गया। क्या कंपनी ने भी दो गुना जमा किया? नहीं, कंपनी ने जमा नहीं किया दो गुना। कंपनी कह रही है भाई तुम्हें जमा करना है, तुम अपना सेविंग कर रहे हो करो, हम क्यों जमा करें, है ना। तो देखो कंपनी ने सेवन थ्री डबल नाइन ही जमा किया है, सिक्स वन फोर नाइन और वन टू फाइव जीरो। क्या ये सिर्फ इन्हीं दो महीनों में हुआ है या पहले भी हुआ है? पहले देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेंबर जो है, जैसे इनको लगता है कि भाई पैसे हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर देते हैं, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं, देखो यहाँ तक इनकी सैलरी 57,000 थी, फिर ये बेसिक वेजेस बढ़ के 61,000 हो गई। तो इतने टाइम पीरियड में जो इन्होंने कंट्रीब्यूट किया वो 12% कंट्रीब्यूट किया, ठीक है ना। और इससे ऊपर ये जो कंट्रीब्यूट किया है इन्होंने तीन महीने के लिए, ये इन्होंने ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है, लेकिन कंपनी ने अपना 12% ही कंट्रीब्यूट किया है, ठीक है। समझ आया आपको? पेंशन के अंदर मैक्सिमम 1250 होंगे, बाकी जो बैलेंस होगा वो एम्प्लॉयर शेयर में आ जाएगा। और इस तरह की कहानी ये एक दो साल से नहीं है, इस तरह की कहानी कई सालों से है। 2017 की बात करें, 2017 में भी इन्होंने ऐसा ही किया है।
अपने हिसाब से इन्होंने जो है ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है, कई बार इन्होंने कम कंट्रीब्यूट किया है। ये देख रहे हैं आप, ये वाला अमाउंट ये कितना बनेगा, ये अमाउंट एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं कितना बन रहा है। वन नाइन इतना बन रहा है, तीन हज़ार एक सौ इकसठ रुपये। ये तीन हज़ार एक सौ इकसठ रुपये जमा किए गए। अगले महीने देखेंगे, अगले महीने यहाँ पाँच हज़ार दो सौ अड़सठ रुपये जमा किए गए। तो ये बहुत ही एक तरह से समझदार व्यक्ति हैं, मैडम हैं एक, उनका ये अकाउंट है और उन्होंने बहुत समझदारी से अपने पैसे जो है जोड़े हैं। अब ये पैसे जो है इनके बढ़ते भी हैं उसी हिसाब से। जब आप pf में जमा करते हो तो आपका टैक्स बचता है, ठीक है ना। तो pf का इस्तेमाल जिनकी सैलरी ज़्यादा होती है वो टैक्स बचाने के लिए करते हैं। और 80C में भी डिडक्शन मिलता है इसका, और साथ में ही जब आप विड्रॉ करते हो तो वो भी नॉन टैक्सेबल हो जाता है। जैसे कि अब मान लीजिए कि ये 2009 से यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, एक तरह की इन्वेस्टमेंट है, है ना, इन्वेस्टमेंट है। और इन्वेस्टमेंट जब ये विड्रॉ करेंगे, अगर ये नॉर्मली कहीं भी इन्वेस्ट करते, मान लो म्यूचुअल फंड ले लेते, कुछ और ले लेते, एफडी रख देते, मैच्योर होती एफडी तो इंटरेस्ट पे भी ब्याज लगता, प्रिंसिपल पे भी ब्याज लगता। लेकिन अब यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे पाँच साल के बाद जो भी ये निकाल रहे हैं टैक्स फ्री, थर्टी परसेंट टैक्स बच जाएगा। जिनकी ये इनकम है उनकी थर्टी परसेंट स्लैब में आते हैं, ठीक है ना। मान लो कि डेढ़ लाख रुपए सैलरी है, डेढ़ लाख रुपए सैलरी इंटू बारह, ठीक है, कितना हो गया, ये हो गया बारह लाख और छह लाख, अट्ठारह लाख रुपए एनुअल हो गया, एनुअल सैलरी अट्ठारह लाख, ठीक है ना। तो दस लाख से ऊपर जो है थर्टी परसेंट लगता है। तो इस हिसाब से ये अपना काफ़ी सारा टैक्स बचा लेते हैं। और आप भी अगर चाहें तो अपना वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। ये जो आपका एम्प्लॉय शेयर होता है ये डेढ़ लाख तक आपको एग्जम्पशन मिलती है। आप डेढ़ लाख तक इस, इस वाले इन्वेस्टमेंट का एट्टी सी में एग्जम्पशन ले सकते हैं, ठीक। तो आपको अगर आईटीआर भरवानी हो तो आप आईटीआर भरवा सकते हैं। ये वीडियो मैं बना रहा हूँ बाईस जून को, बाईस जून दो हज़ार चौबीस, और हम इकतीस जुलाई तक अपनी आईटीआर भर सकते हैं। तो मेरे को आईटीआर का काम आता है, अगर आपको आईटीआर भरवानी हो आप भरवा सकते हैं। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी है, ठीक है ना, ये आपको बताना है कमेंट में। कैसे बताओगे आप, कैसे पता लगेगा कि आप लास्ट तक आए हो? आपको लिखना है रिच, आर आई सी एच, ठीक है ना, रिच लिख देना। रिच लिख दोगे ना मैं समझ जाऊंगा कि आपने लास्ट तक देखी है। और क्या आप ऐसा करने वाले हो ना? देखो बहुत सारे, मतलब समझो कि नाइन्टी परसेंट लोग तो जो मिनिमम वो होता है वही कंट्रीब्यूट करते हैं, लेकिन दस परसेंट लोग वो होते हैं जिनके भाई सैलरी इतनी है कि उनको इन्वेस्टमेंट करने के लिए जगह चाहिए। अभी इन्वेस्टमेंट करने के लिए जगह चाहिए तो pf से अच्छा, pf में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो, और भी जगह है जैसे म्यूचुअल फंड है और चीज़ें हैं। अगर आपको मैं थोड़ा सा बता सकूं, मतलब अगर आप एंड तक आ ही गए हो तो आप मेरी बात सुनते हो, है ना, तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। मैडम के पास दो ऑप्शन है, या तो ये pf निकाल लें या ये म्यूचुअल फंड निकाल लें, है ना। इन्होंने pf निकालना उचित समझा, म्यूचुअल फंड नहीं निकाला। क्यों नहीं निकाला? म्यूचुअल फंड इन्हें देता है 12 से 18%, pf कितना देता है आपको? pf देता है 8%। तो आप कौन सा निकालोगे पैसा? ऑब्वियसली ना, आप कम इंटरेस्ट जहां आ रहा है वो निकालोगे। तो इन्हें अभी भी ऐसा कोई नहीं कि बहुत, आ, बहुत ज़्यादा कोई मुसीबत है, इन्हें चाहिए पैसा किसी काम के लिए, वो उस काम के लिए दो जगह पैसे हैं, पैसा, पैसा कम नहीं है भाई, पैसा बहुत है, बहुत ज़्यादा है। अब ये है कि कहाँ से यूज़ करना है, ये वाली बात है, ठीक है ना। तो हम यहाँ किसी की आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों को एजुकेट करना पर्पस है, प्रैक्टिकल चीज़ों में प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे एजुकेट करना पर्पस है, क्योंकि प्रैक्टिकल केस कहीं और देखने को आपको मिलेंगे नहीं, ठीक है ना। इसलिए ये चीज़ मैंने आपको दिखाई है। लिखना क्या है आपको? आपको लिखना है rich, R I C H, rich लिख दीजिए ताकि मैं समझ सकूं कि आप एंड तक आ चुके हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।